पर नारायन तो नारायन है वो दिखाना चाहते थी कि धर्म अधर्म से हमेशा दो हाथ आगे चलता है पर नारायन के इस बात पर यूग माया भी सोच में पड़ गई देवी कल्याणी अब मेरे लिला का समया गया है इसलिए देवकी के गर्भ में जो संतान पल रही है उसे लेकर आपको कुल जाए वहां कंस के डर से छिपकर वसुदेव की एक पत्नी रोहिनी रहती है और देवकी की उस संतान को आप उन्हीं रोहिनी के गर्भ में रखते पर नारायन मुझे समझ नहीं आया आप करना क्या चाहते है देवे कल्याणी जब आप बल्राम को ले जाकर रोहिनी के गर्भ में रखतेंगे तो देवकी के गर्भ में मैं आ जाऊँगा ये तो आपने और उलज़ा दिया प्रभू कंस तो देवकी के आठवे पुत्र का वद करने पर उतारू है यदि आपने देवकी के आठवे संतान के रूप में जन लिया तो क्या आपको भय के कंस मुझे मार सकता है नहीं देव ये तो असंभव है तो बस आप देखती जाए हाँ बस आप एक काम और कीजी कि गोखुल में नंद की पत्मी यशुदा चिन पर मेरा बहुत स्थी है आप उनके गर्व में चली जाए भगवान विश्णू की इस पहिली को योगमाया भी समझ नहीं पाई पर उन्होंने किया ठीक वही जो श्रीहरी विश्णू ने उनसे कहा वो जाकर यशुदा माता के गर्व में एक प्यारी सी बच्ची बनकर पलने लगे और फिर अश्टमी की वो रात आई जन्माश्टमी यानि हमारे गोपाल के जन्म की रा कारागार के बाहर कड़ा पहरा लगा था चोखन ने रहे ना पंडितु ने बताया कि देवकी आज बच्चे को जन्म देगी कहीं कहीं भूलचुक हो गई तो भूलचुक पागल हो क्या भूलचुक करके जान गवानी है क्या अगर महराज गंस को देवकी का पुत्र नहीं मिला तो वो सारी मथुरा को आग लगा देंगे देवी योगमाया ने नारायन के आदेश का पालन किया पर जब योगमाया देवकी के गर्ब में पल रहे बलराम को वहां से लेकर रोहनी के गर्ब में डाल आई तो अचानक देवकी को लगा जैसे उनके गर्ब में कुछ हुआ है कि एस उनिये मुझे कुछ अजीब सा लग रहा है क्या केह रही हो तुम हां अभी तो प्रसाफ पिडा हो रही थी ऐसा लग रहा था जैसे वो वो कभी भी जन्म ले सकता है पर अचानक अचानक सब कुछ सब कुछ शांत हो गया जै क्या वे जह रही हो तुम इसका मतलब ही जान्ती हो मतलब शहारी बच्च जीविट नहीं नहीं मुझे तो कुछ और अनुभाव हो रहा है जैसे वो जैसे वो अभी पेत में था और अचानक अचानक pose वह यह क्या हो क्या है तुम्हें कैसी बाते कर रही हो, ऐसा तो कभी होता ही नहीं है, अरे, अरे, यह क्या हो रहा है, कितनी, कितनी, कितनी रोश्णी है, कारागार की इस अंधेरी रोश्णी में, यह दिव्य प्रकाश कैसे, अरे, देखो, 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 जैसे उसमें कोई प्रकट हो रहा है, यह ही श्वय कमल नयन, कंधों पर सुन्दर लटकते खुन्राले माल, कले में कौस्तों मड़ी, और विशाल सुन्दर श्याम काया पर पीतांबर, आप तो नारायन है प्रभू। आप तो आप तो नारायन है प्रभू। नारायन, मेरे आराद है, श्री हरी विश्णू, कहीं में स्वप्न तो नहीं देख रही। वसुदेव, माता देव की, आप जो भी देख रही है, वो बिल्कुल सस्ते है, ये मैं ही हूँ, आपका नारायन। नारायन। ये प्रभू, हम धन्य हो गए, प्रभू, हम धन्य हो गए, हम धन्य हो गए। धन्य तो मैं होना चाहता हूँ, आप जैसी नारी की संतान पनकर। ये आप क्या कह रहे हैं प्रभू, क्या ये सब सत्य है, आप… डेवी, आपको स्मरण नहीं होगा, पर मैं अपना वचन कभी नहीं भूलता, अब मैं आपको आपके पिछले तीन जन्यों की बात बताता हूँ… वो है नाना पाल को पाल फीवर फीवर